और कांग्रेस बैठक पर और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे मैनेजिंग एडिटर Manoranjan Bharti.
कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कई महत्वपूर्ण बातें कही हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने कहा है कि 2021 की जो जनगणना है उसे तुरंत शुरू की जानी चाहिए, लेकिन उसमें उन्होंने जोड़ा है कि इसके साथ साथ इसमें जातिगत जनगणना भी किया जाना चाहिए ताकि लोगों के हेल्थ, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट और फूड सिक्योरिटी जैसे तमाम जो हक है लोगों को, उनका हक उन, उसके साथ दिया जाए। साथ ही कांग्रेस अध्यक्ष ने ये भी कहा है कि सरकार जो है अपनी विफलता जो है वो विज्ञापनों के पीछे छुपाती है, सरकार जो है डाटा में हेराफेरी करती है। उन्होंने ये भी कहा कि जब से इंडिया गठबंधन बना है और इंडिया गठबंधन की बैठक होने लगी है तब से विपक्षी नेताओं के ऊपर ईडी, आईटी और सीबीआई के छापे बढ़ गए हैं। इस मीटिंग में कई तरह की और बातें की गई है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये मीटिंग इसलिए बुलाई गई है कि कांग्रेस को कहीं ना कहीं उन चीज़ों की काट खोजनी है जिसके चलते कांग्रेस जो है आगे बढ़ सके। लगातार दो लोकसभा चुनाव में जो पार्टी के साथ हुआ है उसको देखते हुए पार्टी अपने दरवाजे क्या अन्य जो है दलों के लिए खोलेगी क्या, क्या आने वाले लोकसभा चुनाव में जो इंडिया गठबंधन बनाया गया है उसमें वो बाकी दलों को कितना एकोमोडेट कर सकती है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि कांग्रेस अभी तक एकला चलो रे या फिर गठबंधन के मामले में थोड़ी सी ऑर्थोडॉक्स बताई जाती है, थोड़ी सी रूढ़िवादी बताई जाती है, लेकिन अब पिछले दो लोकसभा चुनाव के प्रदर्शन को देखते हुए कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी जो है अब उनकी विचार बदलने लगे हैं। यही वजह है कि जो सीडब्ल्यूसी की एक्सटेंडेड बैठक होने वाली है जिसमें कि करीब 80 से ज़्यादा लोग मौजूद होंगे, उस बैठक में प्रदेश के अध्यक्षों और जो वहाँ के पीसीसी के और वहाँ के जो विधायक दल के नेता है उनको भी बुलाया गया है। उन सब से सलाह मशविरा करने के बाद उनकी राय जाने जाए, जाएगी और राज्यवार लोगों से ये पूछा जाएगा कि वहाँ पे किन दलों के साथ क्या गठबंधन किया जाना चाहिए। ये यह एक महत्वपूर्ण विषय है। दूसरा, हैदराबाद को कांग्रेस ने इसलिए चुना है क्योंकि उनको लगता है कि ये एक ऐसा राज्य है जहां पर यदि एकजुटता दिखाई जाए और सभी बड़े लीडर एक साथ यहां पे चुनाव प्रचार करें तो शायद यहां पे वो स्थिति पलट सकते हैं। क्योंकि यहां पर मुकाबले में अब कांग्रेस पार्टी को लगता है कि बीआरएस के सामने वही खड़े हो गए हैं, इसलिए हैदराबाद को इस सीडब्ल्यूसी की बैठक के लिए चुना गया है। साथ ही संसद में जो का विशेष सत्र है उसके लिए भी रणनीति बनाई जाएगी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि क्या कांग्रेस आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए कोई फार्मूला ढूंढ पाती है जिसमें विपक्षी दलों को साथ लेकर के चलने का कोई मंत्र भी शामिल हो। कैमरामैन कानन पात्रा के साथ Manoranjan Bharti, NDTV India के लिए।